हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए एक नया चैप्टर लेके आया हूं, Vector Calculus या वेक्टर एनालिसिस के लो। ये Integral Calculus में लास्ट यूनिट है। कहीं कहीं ये स्पेशल बुक भी है Vector Calculus के नाम से या वेक्टर एनालिसिस के नाम से। तो इससे जस्ट जो पहला टॉपिक था डिफरेंशिएशन ऑफ वेक्टर, लगभग हम उसमें 4 से 5 लेक्चर आपको दे चुके हैं और 90% हमने उसमें कवर किया है। अब हमारे पास एक न्यू टॉपिक आया है जिसका नाम है द Vector Differential Operator. इस चैप्टर के अंदर हम डेल डिस्कस करेंगे, Gradient यानी ग्रेड डिस्कस करेंगे, Divergence डिस्कस करेंगे और Curl, इन पर कुछ इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है, थ्योरम है, उनको भी बताएंगे। तो ये नया चैप्टर है। इस चैप्टर के अंदर भी हम पूरी कोशिश करेंगे कि 95% तक क्वेश्चन, एग्जाम्पल, थ्योरम आपको दे दी जाए। तो आज हम केवल इन दोनों पर डिस्कस करेंगे कि डेल और Gradient यानी ग्रेड क्या होता है, क्वेश्चन इसके कैसे होते हैं, उन्हें कैसे हम डिफाइन करते हैं। और नेक्स्ट लेक्चर 2 में आपको टॉप मोस्ट क्वेश्चन वो कौन-कौन से हैं वो भी आज ही बताएंगे। ठीक है, वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करना। आपने एक फ्रेंड को मेरी वीडियो शेयर कर दी तो समझूंगा आपने मुझे दक्षिणा दे दी। चलिए, तो मैं सबसे पहले बता रहा हूं ये डेल, और इस डेल को हम लिखते हैं I del over del x plus J del over del y plus K del over del z. अगर हम इस डेल में एफ की मल्टीप्लाई कर दें तो इसका आंसर होगा I del f upon del x plus J del f upon del y plus K del f upon del z. Clear? इसी को हम ग्रेड भी कहते हैं। तो ग्रेड भी यही होता है I del over del x plus J del over del y plus K del over del z. यहां एफ लग रहा है, मैं यहां पर ग्रेड फाई लगाई देता हूं, तो इसका answer I del phi upon del x plus J del phi upon del y plus K del phi upon del z. मैंने लिख दिया है यहाँ फाई, आप एफ लिख सकते हैं या इस एफ की जगह पर आप फाई लिख सकते हैं। क्वेश्चन में एफ या फाई दे रखा होगा, आपसे ग्रेड फाई पूछेगा और कोई पॉइंट दे रखे होंगे तो वो एक्स वाई जेड की वैल्यू होती है, तो उन पॉइंटों पर हम वैल्यू निकालेंगे। उससे पहले कुछ और समझ लीजिए। ये होता है पोजीशन वेक्टर आर और ये होता है X I plus Y J plus Z K. अगर इस पोजीशन वेक्टर आर का मॉड करते हैं तो इसका मतलब है आई जे के कोफिशिएंटों का स्क्वायर अंडर रूट के अंदर।
इसको हम स्केलर आर कहते हैं, ये पोजीशन वेक्टर आर का मोड, और इसे हम स्केलर आर कहेंगे। X square plus y square plus z square, दोनों ओर का स्क्वायर करें तो आर स्क्वायर इक्वल टू हो गया x square plus y square plus z square. यहां पर मेरे बच्चों r is the function of x y z, clear. अब आप इसका क्या मैं यहां दोबारा लिखे देता हूं, r square equal to x square plus y square plus z square. या को मतलब है इसका r is the function of x y z. अगर आप करेंगे differential with respect to x तो यहां पर वाई जेड कांस्टेंट होंगे, एक्स के रेस्पेक्ट करेंगे तो वाई जेड क्या होंगे, कांस्टेंट। जैसे करिए इसका differential with respect to x तो टू आर, आर का del r over del x, इसका हो गया टू एक्स, ये दोनों कांस्टेंट हैं तो इनका जीरो। मतलब एक तो फंक्शन होता है और किसी के रेस्पेक्ट में, दो के बाद तीसरा कोई भी वेरिएबल हो वो हंड्रेड परसेंट कांस्टेंट होता है। इस टू से ये टू कट गया, it follow that del r upon del x equal to x upon r. इसी प्रकार del r upon del y equal to y upon r, del r upon del z equal to z upon r. ये मैंने निकाल के दिखा दिया। ये सिमिलरली y के रेस्पेक्ट करते तो ये जीरो हो जाता, इसका टू वाई, वाई का del y over del r. तो इसी प्रकार ये आंसर ये ये सब आपको याद रखने हैं। एक और बात, यदि पोजीशन वेक्टर आर में पोजीशन वेक्टर आर के मोड की डिवाइड कर दी जाए उसे हम स्केलर वेक्टर आर कहते हैं। इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, पोजीशन वेक्टर आर, इसकी वैल्यू स्केलर होती है, स्केलर वेक्टर आर की भाग कर दी जाए उसे यूनिट वेक्टर आर कहते हैं, ये गलत बोल गया। और इसकी भाग कर दी जाए तो इसे हम आर कैप कहते हैं, यानी यूनिट वेक्टर आर. अब यहां आर तीन टाइप की हो गई, कैप लगाएंगे तो उसे यूनिट वेक्टर आर कहते हैं, इस पर वेक्टर लगाएंगे तो पोजीशन वेक्टर आर, और स्मॉल में ऐसा लिखेंगे आर या ऐसा तो वो स्केलर वेक्टर आर कहलाती है। यही इसके छोटे छोटे फॉर्मूले थे। अब जो हम आज के लेक्चर में केवल इन दोनों को ही डिस्कस करेंगे। डेल और ग्रेड एक ही बात होती है, कोई अलग अलग नहीं होते। जैसे इसकी जगह पे आप ग्रेड भी लिख सकते हो और इसकी जगह पे आप ग्रेड एफ लिख सकते हो, यहां आप डेल लिख सकते हो, एक ही बात है, यहां आप डेल फाई लिख सकते हो। तो इन सब का एक ही मतलब होता है। क्लियर? आइए तो अब हम कुछ क्वेश्चन लेते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ये question number one, if phi equal दे रखा है three x square y minus y cube z square, तो फाइंड करा रहा है वो आपसे फाइंड ग्रेड फाई, और किस पॉइंट पर, एट वन माइनस टू माइनस one. चलिए तो सबसे पहले हमें ग्रेड मालूम होना चाहिए, ये लिख रहा ग्रेड, तो हम निकालना है हमको ग्रेड फाई।
तो ग्रेड की वैल्यू होती है I del over del x plus j del over del y plus k del over del z. और फाई की वैल्यू मेरे बच्चों ये रही three x square y minus y cube z square. यहां तक कोई परेशानी नहीं हुई होगी। आइए अब इसे अलग अलग कर दीजिए। I del over del x, इसको three x square y minus y cube z square plus j del over del y three x square y minus y cube z square plus k del over del z, फिर लिख दो इसको three x square y y cube z square. मेरे बच्चों इसकी मल्टीप्लाई इसमें ये रही, इसमें करोगे ये रही और इसमें करोगे ये रही। अब क्या मतलब है, इस पूरे का x के रेस्पेक्ट, इस पूरे का y के रेस्पेक्ट और इस पूरे का z के रेस्पेक्ट डिफरेंशियल है। तो देखिए यहां i बाहर, इसका हो गया सिक्स एक्स वाई, ये तो जीरो हो गया क्योंकि z के रेस्पेक्ट, प्लस j y के रेस्पेक्ट y का वन थ्री एक्स स्क्वायर, यहां माइनस के three y square z square plus k z के रेस्पेक्ट करोगे इसका जीरो माइनस के two y cube z square. Differential कर दिया ईमानदारी से। अब आप वैल्यू रखिए, ये x की वैल्यू, y की, z की, x की वन, y की माइनस टू और z की माइनस थ्री। तो i यहां रखेंगे x की जगह पे वन माइनस टू तो माइनस के ट्वेल्व हो गया, प्लस j यहां वन रखेंगे तो थ्री, यहां टू टू जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, माइनस के ट्वेल्व इसकी जगह पे वन हो गया, प्लस के के यहां आप माइनस टू रखेंगे तो प्लस माइनस के आठ, आठ दूनी सोलह, और जेड की जगह पे वन रखेंगे तो सोलह ही आएगा, टू का क्यू के जेड के रेस्पेक्ट डिफरेंशियल करेंगे तो टू जेड हो गया, यहां रखेंगे दो की घात तीन आठ, माइनस आठ दूनी सोलह तो प्लस के सोलह, जेड का वन। ये आंसर आया मेरे बच्चों माइनस के ट्वेल्व आई माइनस के नाइन जे और प्लस के सिक्सटीन के। इस क्वेश्चन का यही आंसर है। अभी एक और क्वेश्चन लेते देखिए, क्वेश्चन नंबर टू, एवोल्यूट ई की power r square. Grad evolute करना मैं यहां भूल गया, डेल इंटू ई की पावर आर स्क्वायर, या इसे ऐसे लिख सकते हो ग्रेड ई की power x square plus y square plus z square. बात एक ही है, आर स्क्वायर इक्वल टू क्या होता है, x square y square z square. अब इसका ग्रेड हम निकालेंगे, इसी को लेते हैं, तो यहां इसकी वैल्यू लिखिए क्या होती है, इसको लिखेंगे I del over del x, J del over del y, K del over del z और यहां ई की पावर आर स्क्वायर। तो I del over del x E की power r square, J del over del y E की power r square, K del over del z E की पावर आर स्क्वायर। यहां आई दबाओगे तो पहले तो ई की पावर आर स्क्वायर, अब आर का हो गया टू आर और फिर आर का पावर के अकॉर्डिंग टू आर, आर को एक्स के respect del r over del x plus के जे ई की power r square, similarly two r del r over del y plus k E की power r square two r del r over del z. यहां तक शायद कोई परेशानी नहीं हुई होगी। डिफरेंशियल पता है ना, पहले पावर के अकॉर्डिंग टू आर, अब आर को एक्स के del r over del x, यहां del r over del y, del r over del z, ये इसीलिए लिखे थे। क्लियर? इस पूरे में से एक तो टू आर कॉमन, ई की पावर आर स्क्वायर, यहां बचा आई और del r over del x होता है एक्स अपॉन आर, तो ये एक्स अपॉन आर, इसमें सिमिलरली बचेगा J y upon r plus k z upon r. ये देखिए, ये आर से कॉमन ले लो, इस आर को काट देंगे तो टू ई की पावर आर स्क्वायर और यहां बचा x i y j z k, इसे हम पोजीशन वेक्टर आर कहते हैं। तो टू ई की power r square into position vector r, इस क्वेश्चन का यही आंसर है। तो मेरे बच्चों यहां तक कैसी लगी वीडियो, प्लीज एक छोटा सा कमेंट, और आप कहां से देख रहे हैं ये भी बताना। अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो चैनल के डिस्क्रिप्शन में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो कुछ क्वेश्चन लेते हैं जिनका हमें ग्रेड फाइव निकालना है। अगर पॉइंट दे रखे हो तो पॉइंटों पर, लेकिन ग्रेड फाइव निकालना होगा। आइए, इसमें मैं क्वेश्चन नंबर थ्री ले रहा हूं। उसने दे रखा है phi equal x square y plus y square x plus z square at किस पर, वन कॉमा वन कॉमा वन पर। तो क्या पूछ रहा है, grade phi. Grade phi, grade का मतलब I del over del x plus J del over del y plus K del over del z, और फाई का मतलब दे रखा है x square y, y square x plus z square. तो आई दबाएंगे तो पूरे का एक्स के रेस्पेक्ट, जे को दबाएंगे तो पूरे का वाई के रेस्पेक्ट इस पूरे पार्ट का, के को दबाएंगे तो इस पूरे पार्ट का जेड के रेस्पेक्ट होगा। देखिए कैसे, अगर मैं आई दबाता हूं तो डेल ओवर डेल एक्स, पूरे को लिखिए x square y, y square x plus z square, plus J दबाओगे तो del over del y, x square y, y square x plus z square, plus k दबाओगे तो del over del z, x square y, y square x plus z square. करिए इसका डिफरेंशियल, आई दबाया तो इसका एक्स के रेस्पेक्ट कर रहे हैं तो टू एक्स वाई, इसका वन बचा केवल वाई स्क्वायर, जेड का हो गया जीरो। जे वाई के रेस्पेक्ट करेंगे, इसका वन बचा एक्स स्क्वायर, इसका टू वाई हो गया तो टू एक्स वाई, इसका जीरो, प्लस के जेड के रेस्पेक्ट करेंगे, इसका जीरो, इसका टू जेड। यहां पॉइंट रखवा रहा है one one one, X Y Z की जगह पे आप वन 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 रख दीजिए। यहां वन वन रखेंगे तो थ्री आई, यहां वन वन रखेंगे तो थ्री जे, यहां वन रखेंगे तो टू के। यही इसका आंसर है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए। क्वेश्चन नंबर फोर में फाई इक्वल दे रखा है x cube minus y cube plus three x z square और पूछ रहा है वन माइनस वन और टू पॉइंट पर। क्लियर? अब मैं डायरेक्ट करूंगा, क्या पूछ रहा है? ग्रेड फाई। ग्रेड का मतलब I del over del x, J del over del y, K del over del z, और फाई का मतलब है x cube y cube three x z square. I दबाया तो इस पूरे का एक्स के रेस्पेक्ट देख लो एग्जाम्पल के तौर पर। अब थोड़ा शॉर्ट करोगे ना आप, तो एक्स के रेस्पेक्ट इसका हुआ three x square, zero x का वन, थ्री जेड स्क्वायर। जे दबाओगे ये तो इस पूरे का वाई के रेस्पेक्ट देख लीजिए, जे दबाएंगे तो पूरा वाई के रेस्पेक्ट जीरो माइनस के थ्री वाई स्क्वायर, यहां वाई है ही नहीं, यही आएगा। के दबाओगे तो पूरे का जेड के रेस्पेक्ट जीरो जीरो, जेड का कितना हुआ टू जेड, तो सिक्स एक्स जेड। अब यहां पॉइंट रख रहा है, एक्स की जगह पर वन रखेंगे, यहां पर एक्स की जगह पर वन तो थ्री, जेड की जगह पर टू, टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, प्लस जे, यहां माइनस वन रखेंगे तो माइनस के थ्री प्लस के टू वन जा टू, सिक्स जा ट्वेल्व, तो ये आया fifteen i three j plus twelve k. किस पर आया ये? वन माइनस वन और टू पर। क्या निकला आपका? ग्रेड फाई। तो ये दोनों क्वेश्चन मजा आ रहा है ना, कोई भी पॉइंट ऐसा नहीं हो जो क्लियर ना हुआ हो। हर पॉइंट को क्लियर करने की कोशिश करता हूं मैं। अगर तुम्हारे दिमाग में कुछ गोबर ही भर रहा है, इंटर में किताब खोल के ही नहीं देखी, तो फिर इलाज नहीं है मेरे पास। इंटर में आप पढ़ के आए होगे, अगर 33% भी आपने ट्वेल्थ में मेहनत की होगी तो बीएससी में 90% मार्क्स आते हैं मेरे चैनल से, 100% गारंटी है। क्यों? क्योंकि मैं दो राइटर की बुक लेके चल रहा हूं, तो प्रॉब्लम तो आपको होनी नहीं चाहिए। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फाइव, यहां फाई इक्वल दे रखा है वन अपॉन आर, तो निकालना है ग्रेड फाई।
ग्रेड का मतलब होता है I del over del x, J del over del y, K del over del z और इसकी जगह पर वन अपॉन आर। आई दबाएंगे तो इसका एक्स के रेस्पेक्ट, तो पहले तो बटे के आधार पे होगा, वन अपॉन एक्स का डिफरेंशियल माइनस के वन अपॉन एक्स स्क्वायर होता है, तो माइनस के वन अपॉन आर स्क्वायर, ये बटे के आधार पर हो गया। अब आर का करना है एक्स के रेस्पेक्ट, तो del r over del x plus j, ऐसे ही इसका होगा minus one upon r square del r upon del y plus k minus one upon r square del r over del z. इस पूरे में से minus one upon r square common, तो यहां बचा del r over del x I, आगे del r over del y j, फिर del r over del z k, minus one upon r square del r over del x x upon r plus y upon r plus z upon r k, minus के वन अपॉन आर स्क्वायर, ये हो गया x i y j z k upon r, LCM सबका, ये आर तो आ जाएगा इसके पास और इसे बोलते हैं पोजीशन वेक्टर आर, तो minus position vector r upon r cube. इस क्वेश्चन का ये आंसर है। एक और क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन सिक्स। ये फाई इक्वल दे रखा है लॉग पोजीशन वेक्टर आर। अब लॉग तो सही है, लेकिन इसका मतलब होता है स्केलर वेक्टर आर, और स्केलर वेक्टर आर को आप लिख सकते हो x square y square z square. तो फाई बराबर हमें मिला लॉग अंडर रूट के अंदर x square y square plus z square. अब निकालना है वही ग्रेड फाई। चलिए, तो ग्रेड फाई, ग्रेड का मतलब I del over del x, J del over del y, K del over del z. Phi का लॉग अंडर रूट के अंदर x square plus y square plus z square. यहां तक शायद कोई परेशानी नहीं हुई होगी। अब एक शर्त देखना, थोड़ा शॉर्ट चलेंगे नहीं, काफी बड़ा हो जाएगा। आई दबाओगे तो इसका डिफरेंशियल एक्स के रेस्पेक्ट, एक्स के तो बाद में करोगे, पहले लॉग के अकॉर्डिंग तो कर लो। लॉग एक्स का वन अपॉन एक्स, तो यहां होगा वन अपॉन अंडर रूट के अंदर x square plus y square plus z square. चलो यूं ही रहने दो जेड स्क्वायर। अब अंडर रूट के अकॉर्डिंग करो तो one upon two under root x square plus y square plus z square. इतना तो आपका आता ही, चाहे एक्स के रेस्पेक्ट करो, चाहे वाई के रेस्पेक्ट करो, चाहे जेड के रेस्पेक्ट करो, भाई लॉग के अकॉर्डिंग आना ही है, अंडर रूट के अकॉर्डिंग आना है। अब यहां से आई हटा रहा हूं, अब एक्स के अंदर का करोगे तो इसका एक्स के रेस्पेक्ट टू एक्स आई, इसका करोगे टू वाई जे, इसका करोगे टू जेड के। फिर समझ लो ये दो लाइन मैंने गैप कर दिया है। लॉग के अकॉर्डिंग आपको इतना आना ही था, अंडर रूट के अकॉर्डिंग अंडर रूट एक्स का one upon two under root x ये आ गया। अब अंदर का करोगे एक्स के रेस्पेक्ट तो टू एक्स आई आता, इसका जीरो इसका जीरो, फिर ऐसे ही वाई के करते तो ये सब में आता, फिर टू वाई जेड, फिर जेड के अकॉर्डिंग करते सब में आता टू जेड के। तो ये मैंने कॉमन ले लिया। इस टू को कॉमन लोगे तो इस टू को काट दो, अंडर रूट अंडर रूट आया one upon x square y square z square, यहां x i y j z k, ये टू कॉमन लेके इस टू को काट दिया। इसको बोलते हैं पोजीशन वेक्टर आर, इसे बोलते हैं स्केलर आर का स्क्वायर। तो इस क्वेश्चन का यही आंसर है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए मेरे बच्चों। चलिए तो क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। क्वेश्चन सेवन में लिखा हुआ है सो that del R की power minus three equal to minus three R की power minus five position vector R, ये प्रूफ करना है। इस डेल का मतलब क्या होता है, डेल आर की power minus three, I del over del x plus j del over del y plus k del over del z और आर की पावर माइनस थ्री। इस आई को दबाऊं तो इसका एक्स के रेस्पेक्ट होगा, ऐसे देखो एक्स के रेस्पेक्ट करने से पहले पावर के अकॉर्डिंग होगा, तो माइनस के थ्री आर की पावर माइनस फोर। अब आर का होगा एक्स के respect del r over del x. ऐसे ही जे करेंगे तो माइनस के थ्री आर की power minus four del r over del y plus k लेंगे तो माइनस थ्री आर की power minus four del r over del z. इस पूरे में से क्या कॉमन है मेरे बच्चों, माइनस थ्री आर की पावर माइनस फोर, यहां बचा del r upon del x i, आगे बचेगा del r upon del y j, फिर del r upon del z k, minus के थ्री की पावर आर माइनस फोर, ये हो गया एक्स अपॉन आर यानी x i upon r, y j upon r, z k upon r. इस आर को कॉमन लेकर यहां लगा दीजिए तो माइनस थ्री आर की power minus five, x i plus y j plus z k को बोलते हैं पोजीशन वेक्टर आर. यही आपका प्रूफ है। मजा आ रहा है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगर आप चाहते हैं कि पूरा इंटीग्रल आपको कंप्लीट मिले और आपको कहीं ट्यूशन ना भागना पड़े तो चैनल की मेंबरशिप ले लीजिए। चैनल की मेंबरशिप लेने के लिए चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाएंगे, ज्वाइन पर क्लिक करेंगे और फुल कोर्स बीएससी एमएससी वाला ही लेवल लेंगे, उसी से सारी वीडियो ओपन होती हैं। ये मैं वादा करता हूं आपको कि Integral Calculus में हंड्रेड में हंड्रेड मार्क्स आएंगे, क्योंकि मैं नाइंटी परसेंट क्वेश्चन थ्योरम एग्जाम्पल लेकर चलता हूं। क्योंकि जब बच्चे मुझे फीस दे रहे हैं तो फिर मैं उनके लिए कंप्लीट क्यों ना करके दूं, तो टोटल दे रहा हूं, दो राइटर की बुक लेके चल रहा हूं, ठीक है। आइए क्वेश्चन नंबर एट देखिए, ये फाइंड करा रहा है मेरे बच्चों आपसे, find del ई की power lambda r upon r. तो एक काम करते हैं, इसका हम डिवीजन मेथड लगाएंगे, क्योंकि यहां ये बनता है, आई दबाएंगे एक्स के अकॉर्डिंग, जे दबाएंगे फिर वाई के रेस्पेक्ट करेंगे, के दबाएंगे जेड के रेस्पेक्ट। चलिए पहले खोल लेते हैं। I del over del x E की power lambda r upon r plus j E की power lambda r upon r plus k E की power lambda r upon r, ऐसे लिख सकता हूं। डेल को मैंने खोल दिया और अलग अलग कर दिया। अब इस पूरे पार्ट का एक्स के रेस्पेक्ट करेंगे, फिर सिमिलरली लिख देंगे, ठीक है। तो इसका कर रहे हैं हम आर स्क्वायर डिवीजन मेथड, नीचे की मल्टीप्लाई ऊपर वाले का लैम्डा आर, अब लैम्डा आर का हो गया इंटू लैम्डा आर का del r over del x i minus, अब ऊपर वाले की मल्टीप्लाई लैम्डा आर, नीचे वाले का हो गया del r over del x. इसी प्रकार इन सब का होगा। अगर एक और करे देता हूं, चलिए जे, यहां आएगा लैम्डा आर ई की power lambda r del r upon del y j minus e की power lambda r del r upon del y upon r square. अभी ऐसे ही इसके लिए आप खुद करेंगे। पूरे में से कॉमन क्या आएगा वो देखते हैं। इसमें से कॉमन आएगा, जैसे कि मैंने इसका किया था, ये आई एक बाहर ले लेते हैं यहां ऐसे आई, और यहां पूरे में ये चलो ऐसे ब्रैकेट लगा देते हैं जे। अब एक काम करते हैं, इसमें से क्या क्या कॉमन है। एक तो देखो ई की पावर लैम्डा आर कॉमन, ठीक, और del r over del x common, और आई हमारा ये है ही, क्या बचा यहां लैम्डा इंटू आर, यहां बचा एक। ऐसे ही अगले में लेंगे आप ई की power lambda r del r over del y, यहां आएगा जे, क्या बचेगा लैम्डा आर माइनस वन। फिर आगे लेंगे lambda r del r over del z k, और यहां यही आएगा, ये पार्ट लिख रहा हूं दिखाई ना दे रहा हो, लैम्डा आर माइनस वन। अब इसके नीचे भी आर स्क्वायर, इसके नीचे भी आर स्क्वायर, इसके नीचे भी आर स्क्वायर, तो मैंने सबके नीचे क्या लिख दिया आर स्क्वायर. अब इस पूरे में से क्या कॉमन है वो और देख लीजिए, ई की पावर लैम्डा आर कॉमन और ये part common lambda r minus one, यहां बचा del r over del x i, यहां बचेगा del r over del y j, यहां आगे बचेगा del r over del z k. E की power lambda r lambda r minus one, ये x upon r, x i y j z k, सबके बटे आर. अब ये आर तो यहां चला जाएगा और पोजीशन वेक्टर आर इधर लिख जाएगा। ये हो गया यहां अभी ये आर और था, ये कहां रहेगा, हाँ ये आर सही है, तो ये वन अपॉन आर ई की पावर लैम्डा आर, यहां लैम्डा आर माइनस वन, और इसको आप कहेंगे पोजीशन वेक्टर आर। तो इसको अंश बटे हर से करना था। क्लियर? आइए एक और क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन नंबर एट के बाद क्वेश्चन नंबर नाइन। ये कह रहा है so that A dot del, दोनों ही वेक्टर हैं, ये वेक्टर है, ये भी पोजीशन वेक्टर आर, और ये प्रूफ करना है ये वाला। एक काम कर लेते हैं मेरे बच्चों, इन दोनों की मल्टीप्लाई, जो आंसर आए उसमें इसकी मल्टीप्लाई देखते ही आता है कि नहीं। क्लियर? आइए तो इसको लिखेंगे A one I, A two J, A three K. इसकी वैल्यू ये होती है वेक्टर में, पता है आपको। डेल की value del over del X I, del over del Y J, del over del Z K. यहां तक कोई परेशानी नहीं, मैंने निकाला है मात्र, अभी ये बाद में करूंगा, ये वाला लिया है, इसे बाद में ले लेंगे। देखो आई की डॉट आई के साथ, तो ये हो गया A one del over del X, इसकी इसके साथ करेंगे तो A two del over del Y, A three del over del Z. ये पता है आई की डॉट आई के साथ वन, बाकी सबके साथ जीरो होती है। अब इसे खोल दीजिए, X I Y J Z K. यहां ए वन दबाओगे तो इस पूरे का एक्स के रेस्पेक्ट, तो इसका होगा आई, बाकी का जीरो। अगर ए टू दबाओगे और वाई के रेस्पेक्ट करोगे, इसका जीरो, इसका जीरो, वाई का वन जे, ऐसे ही करोगे तो ए थ्री के, और इसको हम कहते हैं मेरे बच्चों ए। यही आपका आर एच एस है, यही तो होता है बेटा। मैं लिख देता हूं, लेट ए इक्वल होता है A one I, A two J, A three K. आइए क्वेश्चन नंबर टेन और देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन लिखा हुआ है सो that del R की power n equal to N R की पावर एन माइनस टू और पोजीशन वेक्टर आर। पहले बस इसे खोल लीजिए। डेल का मतलब होता है I del over del X plus J del over del Y plus K del over del Z, बाहर आर की पावर है। यहां तक कोई परेशानी नहीं। आई दबाओगे तो इस पूरे पार्ट का एक्स के रेस्पेक्ट, तो पहले पावर के अकॉर्डिंग करते हैं, एन आर की power n minus one, R को del R over del X. ऐसे ही जे का करते एन आर की power n minus one del R over del Y. ऐसे ही के दबाते तो जेड के respect n, n minus one del R over del Z. इस पूरे में से क्या कॉमन, एन आर की power n minus one del R upon del X I, del R upon del Y J, del R upon del Z K. N R की पावर एन माइनस वन, ये X I Y J जेड के अपॉन आर. ये आर गया इधर, एन आर की पावर एन माइनस टू, और इसे मेरे बच्चों लिखेंगे पोजीशन वेक्टर आर, यही आर एच एस है। तो ये क्वेश्चन कैसे लगे आज के, प्लीज एक कमेंट जरूर करना, और कहां से देख रहे हैं ये भी मुझे बता दिया करो, ठीक है। और हाँ, लेक्चर टू में टॉप क्वेश्चन कौन-कौन से दे रहा हूं वो झलक और देखते जाइए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो लेक्चर टू में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो देख लीजिए, और फिर लेक्चर थ्री में मैं क्या लेकर आऊंगा वो भी बता रहा हूं। चलिए, लेक्चर टू में हमें ये क्वेश्चन वन ग्रेड फाइव निकालना है, इसमें grade five, grade five. Fourth question में ये प्रूफ करना है, फिफ्थ क्वेश्चन में ये प्रूफ करके दिखाना है, सिक्स क्वेश्चन में ये दे रखा हो तो ये प्रूफ करके दिखाना है। ये सारे क्वेश्चन लेक्चर टू में लेके आ रहा हूं। लेक्चर थ्री में मैं आपके लिए दूंगा directional derivative of scalar point function, या किसी किसी बुक में लिखा है केवल directional derivative of a function, और इसी में लेकर आऊंगा tangent and normal to the surface या tangent and normal to a level surface. अलग-अलग किताबों में जो भी लिख दिया है। तो थर्ड लेक्चर ये होगा। उम्मीद करता हूं आज का लेक्चर आपको जरूर पसंद आएगा, और प्लीज आप अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करेंगे। एक बार अपने फ्रेंड को एक ग्रुप में शेयर कर दीजिए, मुझे बहुत खुशी होगी, ठीक है। स्क्रीनशॉट ले लीजिए।